एदी का नूटिस समर मिला है अब फूस्ताज के दो तरीको बुलाया है एदी का बीजेपी का नूटिस मिला है एदी वेडी नहीं है हमने बोलना बंड कर दिया नो एदी नो आइटी नो सीबी आई बीजेपी शब्द लग है एदी अभी चुनौका भी मौसम है उन राज्यो पर पर बिपक्ष के नेताओं को भी यह तहमने तय कर लिया है कि हम सिर्फ बीजेपी से नहीं लग रहा है हम इन संस्थाओं से भी लग रहा है जिन्होंने अपने चरितर हनन का खुद से विटनेस बनना सुईकार किया भारती जन्ता पार्टी को आम आदमी पार्टी से डर लगता है दिल्ली और पंजाब में हो रहा है हर काम से डर लगता है फ्री बिजली से डर लगता है अच्छे स्कूलों से डर लगता है महला क्रिनिक से डर लगता है इसी लिए वो जूटे केस करके आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डालना चाहती है पार्टी को खतम करना चाहती है इसी साजिश के तहन्तफ दो नमंबर को अरविंद केजरी देते थे उनका कैसे एक के बाद दूसरा मंतरी जेल गया और जेल के बाद बेल भी नहीं हुई और साल भर से ये कभी सतेंदर जैन जी को कभी मनीश सिसोदिया जी को कभी संजे सिंग जी को इन सब को कोई मांदारी के सर्टिफिकेट मानने मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल जी बांट रहे थे सचाई यह है कि जब से सत्ता में आये हैं एक के बाद दूसरा इनका नेता भरस्टाचार में लिप्त पाया गया और आप पिछले आठ नौ वर्षों की कड़ी एक के बाद कि कैसे व्यापक भरस्टाचार आम आदमी पाटी ने दिल्ली से लेके पंजाब तक किया है पंजाब में तो सरकार बनने के दो महिने के अंदर ही इनके स्वास्ते मंतरी को भरस्टाचार के चलते सीवा देना पड़ा आज हालत यह है कि यह पता नहीं कि इनके मंतरी जेल मे जादा हैं कि बाहर हैं तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं जिसका मुख्या ही ऐसा हो जो इमानदारी के सर्टिफिकेट बांटा हो तो पता है कि आशीरवाद किसका था किसके कहने पे भरश्चाचार हो रहा था और पूरा शड्यंत्र कहां से रचा जा रहा था